हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो माई चैनल लिमिटलर्स किरेशन्स बाइ मोसमी आज हम भेज का एक ऐसा सबजी बनाने जा रहा हैं जो कि हर घर में एभलेबल है यह हम आलू, बेंगन, ड्रम स्टिक यानि छुई और टमाटो से बनाएंगे यह सब घर में होता है, मिल जाएगा आपको आसानी से और बनाने में भी बहुत पहज है छोक लगाने के लिए हमें बड़ी चाहिए जीरा और राई यानि सर्षो और चीली मसाले के लिए चाहिए जीरा, धनिया और शर्षो और पांच्छे लंसुन की कली हम पहले कडाई गरम करेंगे और मसाले को फाइन पेस्ट कर लेंगे फाइन पेस्ट करके उसको पानी डाल देंगे उसमें और उसका जो पानी है उसी को हम कडाई में डालेंगे जो उसका खदर का जैसा होता है ओ नहीं डालेंगे अभी हम नमक और हल्दी स्वाद अनुसर देंगे फिर इस मसाले में एक उबाल आ जाने पर हम इसमें जो कटा हुआ हमारा सबजी था टमाटो बैगन आलू और ड्रम श्टिक उसको डाल देंगे यह सब सबजी हर घर में एवेलेबल होता है आप लोग इसे बना कर खाईए इसमें प्रचूर परिमान में आईरन मिलता है बेज बालों के लिए बहुत अच्छा है यह सबजी टेस्टी भी होता है और कम इंग्रेंट में बन जाता है हर घर में यह सबजी बनता है लेकिन किसी किसी का तरीका अलग होता है अभी हम सबजी को अच्छे से मिला लेंगे और 10 मिनिट के लिए ढखकर पकाएंगे जैसे सबजी अच्छे से बॉयल हो जाए चर्ण ठाल पर के लो जाएंगे आएंपे और लागे जाएंगे से मिला अच्छे से जार्ण Stevenson झाल झाल अभी हम सबजी बॉइल हो गया है उसको निकाल देंगे और उसी कड़ाई में 10 ml ओयल देंगे अभी इसमें हम तड़का लगाएंगे जीरा, सुर्षो और चीली का अभी उसमें हम बीरी से जब बनता है बड़ी उसको डालेंगे और उसको अच्छे से लाल होने तक भून लेंगे इसको अजने आफने मेंगे अभी हमारा छोग त्यार हो गया है अभी हम उबला हुआ सब्जी को इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे इसको दिखे हमारा सब्जी बनकर तेयAR हो गया है यह बहुत ही कम समय में बनता है मेरा तो फैंधरा मिनिट लागा टकाल में आप लोग इसे जल्दी में तयार कर सकते हैं और इसमें बहुत भरपूर परिमान में आयरन मिलता है इसलिए आप इसको बना कर खा कर देखिए बहुत टेस्टी होता है मेरे चनल को जो लोग सबस्क्राइब नहीं किये हैं ओर लोग सबस्क्राइब कर लीजिए जो लोग सबस्टाइब कर चुके हैं और सिर्फ लाइब कीजिए